नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोगों को बताएंगे prayagraj ज़िले में एक बीघे में कितना हेक्टेयर होता है और एक हेक्टेयर में कितना बीघा होता है। हेक्टेयर को बीघा बिस्सा में कैसे बदलें और बीघा बिस्सा को हेक्टेयर में कैसे बदलें। उत्तर प्रदेश में पचहत्तर ज़िले हैं और लगभग पचहत्तरों ज़िले की अलग अलग नाप है बीघे बिस्से की, लेकिन हेक्टेयर की नाप सेम है। हेक्टेयर की माप जो है पूरे भारत में सेम है, क्योंकि हेक्टेयर जो है वो एक यूनिट है स्टैंडर्ड भारत सरकार का, जो कहीं नहीं बदलता है, और एक हेक्टेयर में दस हज़ार वर्ग मीटर होता है। तो अगर आप कम पढ़े लिखे भी हैं तो भी आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं जिम्मेदारी लेता हूं आपके प्रति कि आपको पूरा समझा दूंगा, लेकिन आपको पूरा देखना होगा, शर्त ये है। जैसे हमारे सामने एक खतौनी है, ये prayagraj ज़िले की एक गांव की खतौनी है। हमने नाम जिनका है उनका काट दिया है यहाँ पे। ये रियल खतौनी है। अब खतौनी में बदलाव हुआ है, रियल खतौनी में गाटे का कुल क्षेत्रफल हेक्टेयर में लिखा है दो दशमलव तीन छः एक जीरो। अब ये जिस किसान की ये खतौनी है उसको पता करना है कि ये कितना बीघा हिस्सा ज़मीन है, तो कैसे पता करेगा? तो देखिए क्या लिखा गया है, जीरो दशमलव तीन छः एक जीरो। तो कैसे पता करेगा वो तो बताएंगे ही, लेकिन उसके पहले जान लीजिए कि एक बीघा में कितना हेक्टेयर होता है और एक हेक्टेयर में कितना बीघा होता है prayagraj में, तब आप इसको समझ पाएंगे। तो देखिए, मैं prayagraj की बात कर रहा हूँ। prayagraj ज़िले में एक हेक्टेयर, अगर एक हेक्टेयर ज़मीन है उसको हमें बीघे में बदलना है तो होगा चार दशमलव तीन आठ छः बीघा। इसका मतलब कि जितना भी हेक्टेयर ज़मीन है उसमें अगर हम चार दशमलव तीन आठ छः का गुणा करेंगे तो वो पूरी ज़मीन बीघे में बदल जाएगी। इसका मतलब ये हुआ। अब बिस्से में कैसे बदलेंगे? तो जब बीघे में बदल जाएगी तो एक बीघे में बीस बिस्वा होता है, तो उसी बीघे में बीस का गुणा कर देंगे तो बिस्वा हो जाएगा। तो ये एक जो हमने लिखा है पैमाना, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसी को अगर हम नाप में लिख देंगे, नाप में, नाप का मतलब कि एक हेक्टेयर में होता है दस हज़ार वर्ग मीटर, एक हेक्टेयर में होता है दस हज़ार वर्ग मीटर, तो दस हज़ार वर्ग मीटर यहाँ भी होगा, इसमें कोई संशय नहीं है। यानी ये जो लिखा है चार दशमलव तीन आठ छः बीघा, वहाँ भी दस हज़ार वर्ग मीटर ही होगा क्योंकि वो दोनों बराबर है। लेकिन अगर एक बीघा की बात की जाए, स्पेशल एक बीघा, क्योंकि यहाँ एक बीघा तो है नहीं, यहाँ तो एक हेक्टेयर में चार बीघा से ज़्यादा है, तो एक बीघा में कितना वर्ग मीटर होता है? एक बीघा में होता है बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर prayagraj में, बाईस सौ अस्सी। अगर प्रतापगढ़ जाते हैं तो वहाँ पच्चीस सौ तीस वर्ग मीटर हो जाता है। ऐसे हर जगह का अलग अलग है। तो एक बीघा में बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर और एक बिस्वा में कितना वर्ग मीटर होता है?
एक बिस्वा में इसी में बीस का भाग कर दीजिए तो आएगा एक सौ चौदह वर्ग मीटर। एक बिस्वा में होता है एक सौ चौदह वर्ग मीटर। तो हमारे पास जब भी हेक्टेयर में ज़मीन लिखी हो, हमें उसे बीघे में बदलना है या बिस्से में बदलना है, तो हमारे सामने दो ऑप्शन होते हैं। एक तो हम उसे वर्ग मीटर में बदल कर करें तब हो जाएगा, या फिर हम उसे इस पैमाने से डायरेक्ट कर लें, ठीक, डायरेक्ट। चलिए हम लौट के आते हैं और हम डायरेक्ट करते हैं जो हमने खतौनी देखा था कि कितना बीघा है, तो रिवर्स हो जाते हैं। अब देखिए हमारे सामने एक खतौनी है, उसमें लिखा गया है ये जीरो दशमलव तीन छः एक जीरो हेक्टेयर, तीन दश जीरो दशमलव छत्तीस दस हेक्टेयर। तो देखिए क्या करेंगे हम, जीरो दशमलव छत्तीस दस हेक्टेयर लिखा है खतौनी में। बीघे में बदलने के लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, इसी में हमें गुणा कर देना है। छत्तीस दस में गुणा कर देना है चार दशमलव तीन सौ छियासी का, इसी का गुणा कर देना है, क्योंकि ये हेक्टेयर है और ये बीघा है, इतने है मतलब एक हेक्टेयर में इतना बीघा होता है। तो जीरो दशमलव छत्तीस दस गुणित चार दशमलव तीन आठ छः। अब गुणा कैसे करेंगे? गुणा सिंपल है, कैलकुलेटर निकालिए आप, कैलकुलेटर से गुणा कर दीजिए, आराम से एक्यूरेट आ जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपके सामने नहीं होगी। तो कैलकुलेटर में लिखना है आपको जीरो दशमलव छत्तीस दस, गुणा का चिन्ह लगाना है, लिखना है चार दशमलव तीन आठ छः, जो आएगा वही आंसर है। क्या आ गया? एक दशमलव पाँच आठ तीन तीन बीघा। ये जमीन एक दशमलव पाँच आठ तीन तीन बीघा है। लेकिन किसान समझ नहीं पाएगा कि ये एक दशमलव जो पाँच आठ तीन तीन आया, एक तो समझ में आ रहा है कि एक बीघा, लेकिन उसके बाद जो पॉइंट में है वो क्या है, उसको कैसे समझेंगे, उसको भी समझ लीजिए। देखिए यहाँ जो पॉइंट के पहले आता है, जो पॉइंट के पहले आता है वो होता है बीघा, जो पॉइंट के बाद आता है वो भी बीघा होता है, लेकिन मैं उसको अभी बिस्से में बदलता हूँ, क्योंकि पॉइंट के बाद आने का मतलब होता है कि वो पूरा एक बीघा नहीं है, एक एक बीघा से कम है, इसलिए हमें उसे बिस्सा में बदलना है। पॉइंट के पहले अगर आ गया, एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, चार आ गया, कुछ भी आ गया, उसे हम सीधा सीधा लिख देंगे बीघा। अगर पॉइंट के पहले आया होता जीरो, इसका मतलब एक बीघा भी नहीं है, तो जीरो बीघा, जीरो बीघा मतलब एक बीघा भी नहीं है। उसके बाद जो है फिर उसको हम केवल बिस्सा में बदलते, यानी ज़मीन बीघा में नहीं है बिस्सा में है। लेकिन अगर पॉइंट के पहले एक दो तीन कुछ भी आ जाए, उसको आप सीधा सीधा मान लीजिए कि वो एक बीघा है। अब जो बच रहा है, क्या बच रहा है, point five eight three three, ये क्या है?
तो इसमें आपको गुणा करना है बीस का। ध्यान से समझिएगा, यहाँ आप जीरो लिख दीजिए क्योंकि एक आपने हटा दिया, एक बीघा अलग कर दीजिए। एक बीघा के बाद जो है उसको आप बिस्सा बनाइए। तो जीरो दशमलव पाँच आठ तीन तीन में बीस का आप गुणा करिए। बीस का क्यों गुणा करेंगे? क्योंकि एक बीघा में बीस बिस्वा होता है, इसलिए। जब आप बीस का गुणा करेंगे तो क्या आएगा? जीरो, दो तीन छः, दो तीन छः, दो अट्ठे सोलह, दो पंचे दस और एक ग्यारह। फिर से देख लेंगे, जीरो, दो तीन छः, दो तीन छः, दो अट्ठे सोलह, दो पंचे दस एक ग्यारह। दशमलव के बाद चार अंक, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यहाँ पॉइंट लग जाएगा और ये क्या बन जाएगा? बिस्वा। अगर आपको ऐसे गुणा करना नहीं आता तो आप कैलकुलेटर निकालिए और डायल करिए जीरो दशमलव पाँच आठ तीन तीन गुणित बीस, यही आ जाएगा डायरेक्ट। अब फिर से पॉइंट में आ गया, तो यहाँ पर जो पॉइंट के पहले है वो क्या है? वो तो है बिस्वा, क्योंकि हमने बिस्वा में निकाला ही है। तो ये देखिए, ये हो गया एक बीघा, फिर यहाँ क्या आया है? ग्यारह बिस्वा, ग्यारह बिस्वा। लेकिन ग्यारह बिस्वा के बाद फिर पॉइंट में आया है, वो क्या है? तो बिस्वा से छोटा जो होता है वो वो है। बिस्वा छोटा क्या होता है? बिस्वांसी होता है, या उसको हम लोग देहाती भाषा में धूर कहते हैं। धूर, एक बिस्वा में बीस धूर होता है। तो यहाँ पे जो पॉइंट के बाद आया है छः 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 छः, पॉइंट के बाद छः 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 जीरो, फिर इसमें हम बीस का गुणा करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? धूर बन जाएगा। जीरो, दो जीरो में जीरो, दो छंग बारह, दो छंग बारह एक तेरह, दो छंग बारह एक तेरह, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तेरह। तो क्या हो गया? तेरह धूर। फिर से पॉइंट में आ गया, तो धूर के बाद छोड़ दीजिए, धूर के बाद आपको कुछ भी नहीं जाना है आगे, चाहे वो पॉइंट में आया हो चाहे नहीं आया हो। धूर से छोटा कुछ होता नहीं है वैसे, धूर से छोटी इकाई बस थोड़ी सी ही हो सकती है, एक पंजे के बराबर, उसको इग्नोर कर दीजिए। तो एक बीघा ग्यारह बिस्वा तेरह धूर कैसे आया? हमने जो हेक्टेयर में ज़मीन लिखी थी उसमें हमने चार दशमलव तीन आठ छः का गुणा किया। मैं prayagraj की बात कर रहा हूँ, प्रतापगढ़ की नहीं, जौनपुर की नहीं, केवल अगर आप prayagraj के हैं तभी आपके खतौनी में ये काम करेगा, अन्यथा नहीं। का गुणा किया, जो भी आया दशमलव के पहले जो है उसको अलग कर दिया, वो हो गया बीघा। दशमलव के बाद जो है उसमें हमने बीस का गुणा किया, फिर जो आया दशमलव के पहले वो बन गया बिस्वा, अलग कर दिया ग्यारह। फिर पॉइंट के बाद जो आया फिर उसमें बीस का गुणा किया तो जो आया उसको हमने पूर्व माना ग्यारह, एक बिस्वा, सॉरी एक बीघा ग्यारह बिस्वा और तेरह धूर जमीन आई। ठीक, चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। मान लीजिए हमारी खतौनी में लिखा है।
मान लीजिए हमारी खतौनी में लिखा है जीरो दशमलव दो दो आठ जीरो हेक्टेयर, ठीक है, रंग थोड़ा सा गलत चुन लिया। जीरो दशमलव दो दो आठ जीरो हेक्टेयर हमारी खतौनी में यही लिखा गया है। हमें इसे बीघा बिस्वा में बदलना है। क्या करेंगे, जीरो दशमलव दो दो आठ जीरो में चार दशमलव तीन आठ छः का गुणा करेंगे। जो भी खतौनी में जैसे भी लिखा है उसमें चार दशमलव तीन आठ छः का गुणा करना है, दूसरे का गुणा करना ही नहीं है। तो जीरो दशमलव बाईस अस्सी गुणित चार दशमलव तीन आठ छः, तो क्या आया, one point zero zero zero, one point zero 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 zero, फिर शायद आठ या कुछ भी आया था। देखिए पॉइंट के बाद अगर तीन चार अंक तक जीरो जीरो ही आ गया ना, तो उसके बाद चाहे जो आ रहा है उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो ये सीधा सीधा क्या हो गया, एक बीघा। इसीलिए हमने बताया भी था बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर में एक बीघा होता है। अब यहाँ पॉइंट के पहले एक आ गया तो सीधा सीधा एक बीघा हो गया। पॉइंट के बाद जीरो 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 ही है, कोई मतलब ही नहीं है उसका। सीधा सीधा ये ज़मीन कितनी है, एक बीघा है। अगर पॉइंट के बाद कोई अंक आया होता कुछ भी, या यहाँ भी आप कर सकते हैं बीस का गुणा करेंगे तो जीरो में बीस का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, तो कोई मतलब ही नहीं, ठीक है। तो कभी कभी पूरा का पूरा भी आ सकता है, एक दो तीन, पूरा का पूरा आ गया मतलब पूरा का पूरा बीघा है। मान लीजिए खतौनी में लिखा है जीरो दशमलव जीरो एक एक चार हेक्टेयर, ऐसे लिखा है। अब आप क्या करेंगे, जीरो दशमलव जीरो एक एक चार में गुणा करेंगे चार दशमलव तीन आठ छः का, ठीक। तो क्या आएगा गुणा करने पे, आ जाएगा जीरो दशमलव एक, ऐसे ही कुछ आएगा, क्योंकि ये एक चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, जीरो दशमलव जीरो एक एक चार गुणित चार दशमलव तीन आठ छः, तो जीरो दशमलव जीरो पाँच आ रहा है, गलत, जीरो दशमलव जीरो पाँच ये आ रहा है। अब क्या होगा, इसका मतलब हमारी जो ज़मीन है वो एक बीघा भी नहीं है, क्योंकि पॉइंट के पहले आ गया जीरो, एक बीघा भी नहीं है। तो पॉइंट के बाद जो है हम उसमें गुणा करेंगे, किसका गुणा करेंगे, बीस का। तो क्या हो जाएगा, बीस जीरो दो पंचे दस, दो जीरो में जीरो एक, दशमलव के बाद दो अंक यहाँ, तो सीधा सीधा क्या हो गया, एक बिस्वा, यानी ये एक बिस्वा ज़मीन।
अब मुझे लगता है कि आप कर लेंगे, अपनी खतौनी से अपनी ज़मीन आप आराम से निकाल लेंगे, कितना बीघा कितना बिस्वा है, इसमें कोई संशय नहीं है। एक दूसरा तरीका भी है। दूसरा तरीका ये है कि हम उसे वर्ग मीटर में बदल लें। जैसे यहीं पे देख लीजिए, आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैं बहुत आराम से बता रहा हूँ। जो अभी आपने सीखा ये तो है ही, इसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन एक और सिंपल तरीका है, वो क्या है, जो भी आपकी खतौनी में लिखा है उसमें आप दस हज़ार का गुणा करिए तो सीधा सीधा ये हो जाएगा बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर। दस हज़ार का गुणा क्यों किया गया? क्योंकि एक हेक्टेयर में दस हज़ार वर्ग मीटर होता है, इसलिए। अब बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर हो गया। अब इस बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर में अगर आप एक सौ चौदह का भाग करेंगे तो आएगा बीस और ये बन जाएगा बीस बिस्वा डायरेक्ट। एक सौ चौदह वर्ग मीटर में होता है एक बिस्वा। कि आपकी ज़मीन वर्ग मीटर में बदल गई, इसलिए आपने एक सौ चौदह का भाग किया तो डायरेक्ट बन गया बिस्वा। अगर आपने एक सौ चौदह का भाग किया और यहाँ आ गया होता बाईस, बाईस बिस्वा, तो इसका मतलब अपने कॉमन सेंस समझिए, एक बीघे में बीस बिस्वा होता है, इसका मतलब एक बीघा और दो बिस्वा हुआ, लेकिन करेक्ट बीस आया, बीस बिस्वा कहिए या एक बीघा कहिए। अगर आप यहीं पे एक सौ चौदह का भाग न करके बाईस सौ अस्सी का किए होते तो सीधा सीधा एक आता और ये क्या बन जाता, बीघा, क्योंकि एक बीघा में होता है बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर। दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ये सारा काम आपका हो जाएगा। आपके पास ये तीन पैमाने हमने लिए, एक हेक्टेयर बराबर चार दशमलव तीन आठ छः बीघा, डायरेक्ट इसका गुणा करेंगे बीघा बन गए। और एक बीघा बराबर बाईस सौ अस्सी वर्ग मीटर, वर्ग मीटर से करना होगा तो ये फार्मूला, यानी पहले हेक्टेयर में दस हज़ार का गुणा करेंगे, जो आएगा उसमें बाईस सौ अस्सी का भाग करेंगे तो सीधा बीघा बन जाएगा। तीसरा पैमाना आपको हमने ये पैमाना क्या है, मतलब ये सूत्र है, आपको जानना ही है, फार्मूला है। एक बिस्वा में होता है एक सौ चौदह वर्ग, ठीक, बस यहीं तक आपको समझना। आज हमने आपको जो prayagraj की माप है उसको बताया है खतौनी से, यानी खतौनी से आप देख करके खतौनी कैसे पता करेंगे कि आपकी ज़मीन कितनी है, कितना बीघा, कितना बिस्वा, कितना धूर है। अब इसके नेक्स्ट पार्ट में हम आपको बताएंगे ज़मीन को नाप करके कैसे बदलेंगे। ये आपकी ज़मीन है ये।
इसकी कुछ लंबाई है, कुछ चौड़ाई है, फिर इधर कुछ है, इधर कुछ है। इसको आप नापेंगे, नापने के बाद पता करेंगे कि कितना बीघा कितना बिस्सा है। तो ये नेक्स्ट पार्ट में आएगा, ठीक। और नेक्स्ट पार्ट आपको मिलेगा कहाँ? नेक्स्ट पार्ट अब मैं शुरू किया हूँ amin ka course नाम से, और वो चैनल है हमारा, चैनल का नाम है न्यू इन new dehati Gyan, new dehati Gyan, new dehati Gyan नाम से हमने चैनल बनाया है और उसमें हमने कोर्स लॉन्च किया है amin ka course. बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है, कोई पैसा नहीं है आपको देना है, एकदम फ्री है। इस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो उस चैनल पर पहुंच जाएंगे, या फिर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे new dehati Gyan तो भी आपको मिल जाएगा। और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है नब्बे छब्बीस अड़तालीस तिरपन पचास। आप कुछ भी जानकारी लेना हो आप यहाँ पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक। तो नेक्स्ट पार्ट आपको वहीं मिलेगा। और जो रेगुलर वीडियो अपलोड होगा अमीन के कोर्स में वो सोमवार से अपलोड होगा शाम को छः बजे। शाम को छः बजे आपको मिलेगा, छः बजे पीएम शाम को, सोमवार से शुक्रवार तक, ठीक। ये सूचना थी जो आपको देनी थी मुझे। ये ऐसा लग रहा है कि आपको ये पसंद आया होगा और आप ज़रूर विजिट करेंगे सोमवार से शाम को छः बजे पूरा amin ka course आपको। इस वीडियो को अपने दोस्तों में खूब शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नमस्कार।